अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात करी थी किस तरा हम लोग इस्तिमाल कर सकते हैं CSS में हमने आपर लेयाउट्स बनाने की बात करी थी अगर आप लोगों ने प्लेलिस्ट अभी तक अक्सस नहीं करिये थे यह पर एक बहुत ही इंपोरेंट कीज बताने जारा हूँ आप लोगो जिसका नाम है टैंपले डीज़ और अपलेगा अपर यह जो नाम है आप लोगो थोड़ा सा परिशान कर सकते हैं आप लोग यह सोच सकते हैं कि क्या यह नाम मुझे याद रखने पड़ेंगे क्या इस नाम होगा मुझे रट्टा लगाना पड़ेगा तो इसा बिल्कुल भी नहीं है किसी भी चीज का रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा आपको सिंप्ली आप लोग अपना एक रेफरेंस जातों बना लें नहीं तो ऑनलाइन रेफरेंस मिलता ही है अगर आप CSS रेफरेंस लिखोगे तो कुछ ना कुछ मिल जाएगा सो मैं अब आप लोग को यही बताना चाहता हूं कि ग्रेट जो होती है वो यूज करनी आनी चाहिए बहुत सारे लोगों यही नहीं मालूम होता है फ्लेक्स बॉक्स होता है कुछ ग्रेट होती है इसको यूज भी कर सकते हैं कुछ लोगों ने आज से कि आप लोग को टेक्नोलजी के साथ अब डूड़ेट रहना पड़ेगा CSS, HTML, JavaScript में जो जो चेंज आ रहे हैं उनको आप फॉलो करते रहना इसके आगे भी कितने भी टाइम के बाद आप आगे चले जाए यहाँ पर लेकि नए नए फीचर्स जो है लैंगोज में जुड़ते रहेंगे तो मैं पस यही चाहता हूँ कि आप लोग इस बात को दिमाग में रखें कुछ भी करने से पहले तो यहाँ पर style लगा देता हूँ CSS लिखने के लिए और यहाँ पर एक container बना देता हूँ और container बनाने के बाद यहाँ पर div.item कर देता हूँ और उसी के साथ-साथ यहाँ पर मैं क्या करूँगा item dollar कर दूँगा dollar मतलब होता है वो number जो की अगर जैसे मालूम मैं यहाँ पर 10 बनाए 14 बनाता हूँ और यहाँ पर मैंने यह 14 emet की मदद से रख दिये अब अगर आप लोगो नहीं मालूम यह कैसे करते हैं तो यह playlist में सब कुछ है मुझा हर वीडियो में बताना पड़ता है कि यह playlist है आपर kindly इसको access कर ले, bookmark कर ले और comment में कोई पूछे कि यह video कहां से आ रहा है तो उसको इस playlist को point कर दे दूसरों की मदद करना भी आप लोग को ही responsibility लेनी पड़ेगी ठीक है तो यहाँ पर ctrl s करते हैं और यहाँ पर यह items आ चुके है और style में यहाँ पर क्या करेंगे एक तो dot container है मेरा उसी के साथ मेरा क्या है उसी के साथ मेरा यहाँ पर dot item है ठीक है तो यहाँ पर मैं क्या यहाँ पर मैं लिखूँगा सबसे पहले तो इसका background color set करूँगा और मैं background color yellow कर दूँगा border कर दूँगा 3 pixels solid black एक pixel बढ़ा लिया मैंने फिछले वीडियो में 2 pixel यूज किया था अब यहाँ पर container के अंदर सबसे पहले तो काम की बात display grid जो की important है अब यहाँ पर आप लोगो grid template areas के बारे में बताता हूं कितनी धमागेदार चीज है तो इसके बारे में बताने से पहले जारा देख लेते इसको grid है उसमें बिल्कुल भी spacing निया बहुत बिकार दिख रही थी देखो one ram की grid gap मैंने डाली तो अच्छा लग रहा है तो अब यहाँ पर क्या करना है हमको template areas क्या होते है अब जैसे मालो यह item 1, item 2, item 3, item 4 यह सारे का सारे items मैंने बनाया है मैं चाहता हूं कि 3 items मेरे एक ब है मालो मैं हापर बनाना चाहता हूं गया अऔर अदी डॉक बनागा हूं यह पर इंपक अरी इस्तिमाल करेंगा क्यों प्र नौ político मालो मैं रहे हैं मालो मैं आप January बनाना चाहता हूं इसके बद मैं एक यापर section बनाना चाहता हूं डिन डॉप इसक्षिन और उसके बाद मैं क्या बनाना चाहता हूँ उसके बाद मैं बनाना चाहता हूँ live with id aside ठीक है तो एक navbar एक section और एक aside एक बहुत ही ideal सा scenario जो कि शायद आप लोगों ने भी देखा हूँ और यह item में भी CSS डालने की कोई ज़रूरत नहीं है ठीक है यहाँ पर सबसे पहले तो इन सब की CSS लेकोंगा यानि की जो मेरा navbar है तो कोई गलती कर दी मैंने बताता हूँ मुझे class add करनी id थोड़ी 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 दो add कर सकता हूँ कोई तो यहाँ पर मुझे सतर करेना पड़ेगा तो मुझे classes add करनी यहाँ पर class is equal to item को copy करके मैंने यहाँ पर paste करना है सबसे पहले और यहाँ पर paste करना है तो सबसे पहले navbar और उसके बाद मुझे यहाँ पर section और उसके बाद मुझे यहाँ पर aside को target करना है अब स्मेल सी एक चीज लिखänger conjunction है तो मैं सिंपल सी चीज और उसका नाम कैसा को मार करो मैं चावा गरिटियो का कैसे इसके मिलेधियो सेक्षिन आता गाद मैं है आड क्या शेक्या आघ पर एक विडियो देखेज और समझ में आजाएगा मैं क्याँ रहा हूँ मैं अदा काम पूरा किया नहीं है अब दियान से देखना कि जब मैं पूरा करूँगा एकदम अचानक सब कुछ आपको चमक जाएगा एकदम सब कुछ अचानक चमकेगा और आप भी गोगे गयार मदा आ गया रिवे देखो यहां पर मैं क्या करूँगा नैव बार रखना चाहता हूं फि यहापई अधेगर बढ़ नहीं घडड़ एंधी क्रिया मुझे सबसे पहली गड़बल तो मुझे दिख पहली गरपता हूं दिख रही है यह है कि आ पने प्र मानी क्या करना है टेमपलेट ऐरिया में इक मेंक्रिक्स अपको बरानी है मेंक्रिकिस किया मतलब है उसमं रो ज तो के लिएॉ नेव व पूरे नेवर नेवर यहां रॉआ यहां अब दो कि आंपर कंटेंट डालता हुं कुछ यहां पर में धालां चाहते अंपर कंटेंगन जाना कुछ लो जीकलल सा मालो मैं यहां नेव बार में ंचाहता हो at trial awesome अबाऊवट contact us मालो यह सब डालना चाता हूँ ठीक है और उसके बाद यहाँ पर मैं डालना चाता हूँ कुछ लॉर्म 23 डाल देता हूँ और यहाँ पर डाल देता हूँ लॉर्म 12 ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा कि यह जो आप लोग को दिख रहा है मेरी वेबसाइट बिल्कुल इस तरह दिखाई देगी यानि कि एक grid बनेगी जिसमें दो रोज होंगी चार कॉलम्स होंगे और यहाँ पर यह जो पूरा एरिया है जिसको मैंने सेलेक्ट किया है उसमें navbar होगा यानि कि पूरी की पूरी यह जगद navbar गेरेगा इसके बाद यह जो तीन है यानि कि 3FR जो है वो section गेरेगा और 1FR aside गेरेगा तो देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है देखो देखो बिल्कुल जैसे मैंने सोचा था वैसे ही हो मेरा layout बन चुका है मैंने सोचा था कि यहाँ पर इस तरह से home about contact us को रखूंगा यहाँ पर बाकी जो चीजे उनको रखूंगा अब इस text को थोड़ा देता हूं आप लोगों के लिए ताकि थोड़ा सा यह realistic दिखे तो यहाँ पर lorem 400 lorem 400 add करता हूं कुछ जादे ही text add कर दिया लेकिन यहाँ पर lorem 400 add करता हूं और lorem 400 lorem 400 जो जो मैंने add किया इतना बड़ा बड़ा text यहाँ पर इसको मैं हटा दूंगा यह सिर्फ आपको दिखा रहा हूं कि layout बन चुका है grid gap जो मैंने दिया है उस हिसाब से यह layout बड़े आराम से बन चुका है मैं यह text कम कर दूंगा बाद में चुकि source code आपको देना है और source code आपको दूंगा उसमें इतने सारी चीज़े होंगी तो अच्छा नहीं लगेगा तो footer मानलो मैं यहाँ पर lorem 12 रखना चाहता हूं मानलो और मैं इसके बाद यहाँ पर footer जो है मेरा अगर मैं इसको यहाँ पर एक मिन सबसे पहले आप लोग को footer को दिखा देता हूं यहाँ पर मैं footer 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 करना चाहता हूं footer और कितनी बार footer इसको copy करता हूं एक दो तीन चार चार कॉलम में तो चार बार footer और यह देखो यहाँ पर ही आ गया footer में class add नहीं करी थी मैंने इसलिए नहीं आ रहा है अची तरह से footer में सबसे पहले class add करता हूं class is equal to item add करता हूं ठीक है तो यहाँ पर item class add कर थी footer में और यह देखो बिल्कुल वह जो border वगरे दिया तो वह सब भी आ गया है अब जरूर ही नहीं कि आपको border इतना सारा देना है बिल्कुल ऐसा ही layout बनाना है मुझे बालूम में website बिल्कुल अच्छी नहीं लिख रही है लेकिन CSS हमने सीखी है designing करना आती है हमने responsive website भी बनाई है सब कुछ हमने किया है इसी में media query लगा कि इसको responsive भी बना लेना और जिस तरह से आपर मेरा item लिखा है पैडिंग दे लोगर ऐसा ही है तो 12 pixel और उपर नीचे से 12 pixel कर दी और 23 pixel साइडों से कर दो तो यह बिल्कुल ऐसा दिखेगा तो मैं बस यह कहूंगा कि आप लोगों की आपर जो अकाश है वही सीमा रहेगी इसको कितना अच्छा और बना सकते हो तो यह एक layout बन चुगा बहुत अच्छी website बन चुकी है आप आप टेक्स टालो मुझे मालूम है कि यह जो भी current website हमने बनाई है कि 2000-2000-1998 में जो बनती नी website है वैसी दिख रही है लेकिन वो जो website है बनाते थे वो लोग बहुत महनत से बनाते थे और यहां पर यह website है यह देखते देखते ही हमने CSS Grid से बना दी है मैंने आपको explain कि definitely कुछ minute लगे लेकिन घर पे बैटके अगर आप बनाओगे खुद बगुद तो बहुत तेज बन जाएगी कहने का यही मतलब है CSS Grid एक कमाल का टूल है Summarize इसी तरह करूम है इस चीज़ को और आप लोग CSS Grid के इस्तेमाल कर सकते हो Layouts बनाने में यानि कि पूरी website के इसके अंदर एक grid डालना चाते हो मालो आप image gallery दिखाना चाते हो यहां पर एक section में तो उसके अंदर grid डालो आप तो मेरे साब से बहुत strong tool है और अभी इस time पर जिस time पर आप सीख रहो web development यह web development सीखने का एक awesome time है क्यों क्योंकि एक तो opportunities opportunities बहुत जादा है job opportunities कहलो यहां फिर आप कितना आप डिमांड आ गया है इस चीज की वह कहलो बहुत high demand है development की quality development की तो बहुत high demand है क्योंकि छोटी मोटी website तो सभी बनाते है stack overflow से उठाउटा के सभी paste करते लेकिन understanding रखने वाले बहुत कम लोग है इसलिए मैं कोर्स लेकर आपके लिए आपको understanding हो और free में लेकर आए उसलिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग educated web development के बारे में आप लोग इस वीडियो में इतना ही आप लोग इस playlist को kindly मेरे लिए share कर दे और इसको share करें अपने दोस्तों WhatsApp group में जो भी आपके computer science related interest रखते हैं और अगर आपके कोई college का group हो या फिर अगर कई पर आप job करते हो तो इसका कोई group होगा तो आप इसको share करते हैं अगर आप ऐसे करेंगे तो काफी लोगों को बहुत मंदन मिलेगी अगर आप लोगों ने अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मेरे होसले के लिए लिए लाइक करते ने इस वीडियो को ताकि आपके लिए मैं इसी तरह के वीडियो लाता रहूं Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time Outro